Good afternoon everybody, जितने भी लोग लाइव है सबको वेलकम, सबको गुड आफ्टरनून। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम शुरू करने वाले हैं हमारे लेक्चर नंबर 3 से, और कल हमने क्या-क्या किया था उसको एक थोड़ा ब्रीफ में हम रिवाइज कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। फर्स्ट थिंग कल हमने शुरू की थी कि what do exactly mean by ethics. मैंने आपको एथिक्स का एग्जांपल दिया था, मैंने आपको एथिकल डायलेमा पढ़ाया था। एथिक्स मतलब analysis of a situation by mind to decide what is right and what is wrong is called as ethics. Ethics का ये प्रवचन देने के बाद में मैंने शुरू किया था विथ कि व्हाट इज लॉ और उसकी पास करने की प्रोसेस क्या है। हालांकि हमने उसके बीच में एक और चार्ट देखा था सेफ्टी और बेनिफिट वाला, जिसके अंदर हमने बोला था हर लॉ में सेफ्टी होना कंपलसरी है, पर बेनिफिट रह भी सकता है, बेनिफिट नहीं भी रह सकता। ये चीज को मैंने आपको ऑलरेडी बोला था, हमने 4 एग्जाम्पल्स देखे थे लॉ के। फिर मैंने आपको समझाया था कि बेसिकली लॉ ये कितने कैटेगरीज में डिवाइड होता है, और अगर आपको याद होगा तो कल मैंने आपको एक डायग्राम दिखाया था और मैंने आपको मेंशन किया था कि किस तरीके से हम लॉ को कैटेगराइज करते हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कितने आर्टिकल्स है बच्चों? 444, जिसमें से आर्टिकल नंबर कहां लिखा है? 245 में कि लॉ कौन बना सकता है? पार्लियामेंट। और 246 में लिखा है कि देर आर स्पेसिफिक कैटेगरीज जिसके लिए पार्लियामेंट लॉ क्रिएट कर सकता है। अब वो स्पेसिफिक कैटेगरीज कौन से शेड्यूल में लिखा है? शेड्यूल 7 टू द एक्ट, जिसके अंदर फॉर्मेट्स और लिस्ट्स होती है। 3 टाइप के लॉ होते हैं, यूनियन लॉ, कॉन्करेंट लॉ और स्टेट लॉ। यूनियन लॉ 97 एंट्रीज है, कॉन्करेंट लॉ 47 एंट्रीज है और स्टेट लॉ के अंदर 66 एंट्रीज है। यूनियन लॉ के example companies act, income tax act, concurrent law के GST, good night sweet dream take care, नालायक लोगों नहीं, GST goods and service tax act, ये आपके लाइफ का बहुत काम का लॉ बनने वाला है जब आप सीए बन जाओगे, या सीए बनते बनते भी बोल सकते हो। <clears throat> फिर स्टेट लॉ में गुटखा बैन जैसे महाराष्ट्र में, लिकर बैन गुजरात में, बिहार में भी लिकर बैन है, यकीन नहीं होता पर है, क्लियर है कंसेप्ट। फिर सेंट्रल प्रोसेस, फिर उसके बाद में contract, sale of goods, partnership, मैंने सिलेबस बताया था, जिसमें से कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट्स हमारे फाउंडेशन लेवल पे, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं है। Sale of goods, partnership, limited liability partnership, companies act, ये चीज मैंने बताई थी। इसमें से हमको 3 लॉ ब्रिटिशर्स ने बना के दिए हैं और कुछ 2 लॉ हमने खुद ने बनाए हैं, जैसे कंपनीज एक्ट और एलएलपी। फिर मैंने आपको बताया था कि भैया किस तरीके से 1947 से लेकर 1950 तक के पार्लियामेंट वर्क कर रहा था, ये चीज को आपने मैंने, मैंने मेंशन किया था, ठीक है, और उसको हमने समझा था कि किस तरीके से प्रोविजनल असेंबली आई थी, फ्रीडम फाइटर्स ने लॉ पास किया। इसके लिए मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिया था, हमारा institute of chartered accountants of India act, जिसका ईयर कौन सा है? 1949। <clears throat> क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ ना? तो आई गेस सबको समझ में आ रहा होगा। इस सिचुएशन में अगर आपको कोई दिक्कत है तो प्लीज, अ, मुझे एक बार बताइए, तो मैं एक बार उस दिक्कत को सॉल्व कर दूं, ठीक है। मुझे एक बार कमेंट सेक्शन ओपन करने दीजिए। होल्ड, इतने दूर से पढ़ा भी नहीं जाता जिंदगी में।
ओके, सो कोई दिक्कत है तो प्लीज बताइए। Thank you so much Anuja, thank you so much Anuja बेटा। श्योर जरूर मिलेंगे अपन, डोंट वरी। कोर्स डिटेल बीच में हम डिक्लेयर करेंगे, बट फाउंडेशन में नियरली आप कंसिडर करके चलो 40 एक लेक्चर लेंगे, 30-40 लेक्चर्स, जिसमें हम पूरा कंटेंट कवर अप करेंगे, ठीक है। बस उतना ही कोर्स डिटेल है, जिसके अंदर 5 सिलेबस तो मैंने पिछले 2 लेक्चर्स में मेंशन करके रखा है, उससे ज़्यादा और कोई कोर्स डिटेल आई गेस नहीं है, ठीक है। प्लीज स्पैम ना कीजिए मोहित दंगवाल, मुझे आपको बंद करना पड़ेगा, there is not right. Spam ना कीजिए यार, स्पैम करने की वजह से ना बाकी सब चीजें रह जाती है, मेरे को ब्लॉक करना पड़ता है। I am very sorry, ये मैं कितने बार बोल चुका हूं, मैं स्पैम वाली चीजें पढ़ता ही नहीं हूं, ठीक है, बिल्कुल नहीं पढ़ता हूं। आप स्पैम करोगे मैं आपकी कोई क्वेरी क्वेरी सॉल्व नहीं करेगा, आई एम वेरी सॉरी, ठीक है। रिकॉर्डेड ही क्लासेस मिलेगी बेटा नॉर्मली, आ, हम पार्शियल क्लासेस नियरली रिकॉर्ड रख रहे हैं पूरी की पूरी, क्योंकि वो बेसिक हम रिकॉर्डेड क्लासेस क्यों दे रहे हैं इसके पीछे का रीजन ये है, आ, वो बैच में लिया हुआ है, तो उसके अंदर बच्चों के क्वेरीज, बच्चों के प्रॉब्लम्स, पढ़ाने का तरीका, स्पीड वगैरह, ये सब चीजें अच्छे से डेवलप्ड है, ठीक है। Thank you so much S B S N N. चलो डन। लेक्चर प्राइस वगैरह के ऊपर सभी डिटेल्स आपको करण सर देंगे, ठीक है। उनका एक कोर्स डिटेल के ऊपर लेक्चर आएगा तो हम उसको तब देख सकते हैं। चलो डन एवरीबॉडी। सो आज मैं जाता हूं अगले कंटेंट के ऊपर, और आज हम लिटरली घुसने वाले हैं process to pass the law में। और आज के लेक्चर में काफी मजा आएगा आपको, क्योंकि बहुत सारा पॉलिटिक्स डिस्कस करूंगा मैं, इंडिया का पॉलिटिक्स, और बहुत सारा कंटेंट भी डिस्कस करूंगा मैं इंडिया का, कि किस तरीके से इंडिया का इलेक्शन चलता है। और अभी आप 18 साल के आएगा, 18 साल के ऊपर हो या 18 साल के अंदर हो, आ, इस कोर्स कैसे परचेस करना है, कोर्स डिटेल क्या है, इसके ऊपर एक मेरा छोटा सा लेक्चर आएगा बेटा, डोंट वरी, उसके अंदर मैं एक्सप्लेन करूंगा जरूर। शानदार Rajan, thank you so much. Okay, so पहले एक बात बताओ, आप 18 साल के ऊपर हो सब जन या 18 साल के नीचे हो, माइनर हो या मेजर हो? Sir I am a major Prabhat, बहुत बढ़िया। ऊपर है सब जन कि नीचे है? 19 ईयर्स, 18 ईयर्स। धवल माइनर है, अरे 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 अरे, मतलब मिक्स ग्रुप है, 18 साल के नीचे भी ऊपर भी है। चलो इलेक्शन का राइट तो तुमको पता होगा, वोटिंग राइट, इलेक्शन में आपको एक वोटिंग राइट मिलना चाहिए, तो तुमको मालूम ही होगा जिंदगी के अंदर कि भैया जो भी आदमी रहता है 18 साल के ऊपर हो जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको बोलती है आओ और हमें मतदान करो, मतदान करो, मतदान करो, कंसेप्ट समझ में आ रहा है? मतदान मतलब मतदान नहीं, मतदान करो, उनको बिल्कुल दान नहीं करना चाहिए गवर्नमेंट को तुमने, ठीक है। बट फिर भी लोग मतदान करके आ जाते हैं, अब क्या टेंशन है जिंदगी के अंदर, ठीक है। तो आज हम सबसे पहले देखेंगे what is how to pass the law बेटा, how to pass the law. आज हम ये बहुत अच्छे तरीके पे देखने वाले हैं कि लॉ किस तरीके से पास किया जाता है, ठीक है। आई होप सो इसके अंदर आपको बम नॉलेज मिलेगा, तूफान ताबड़तोड़ जिंदाबाद, ठीक है। सो आ जाइए, माइनर फिर भी गाड़ी चलाते हैं, नालायक लोगो, कौन है ये माइनर होके भी गाड़ी चलाता है, हैं? चलो आइए, आज मैं आपको इंडिया का पॉलिटिक्स पूरा खोल के रख दूंगा कि क्या चलता है, कैसे वोटिंग करना चाहिए, कौन सी स्टेट मायने रखती है। नेक्स्ट टाइम जब इलेक्शन आएगा ना तो काफी इंटरेस्ट से देखोगे तुम, ठीक है। और ये हमारे लॉ बनाने में बहुत जरूरी है, बिकॉज लॉ बनाती है गवर्नमेंट, गवर्निंग पार्टी, क्लियर है। तो ऐसे सिचुएशन में पता होना चाहिए कि इंडिया का पॉलिटिक्स कैसे वर्क करता है। मतलब आज का लेक्चर देखने के बाद ये भी हो सकता है कि तुम तुम्हारे फादर के साथ बैठ के न्यूज चैनल देखते हो, इनके साथ कमेंट कर सकते हो कि ये पॉलिटिकल पार्टी जो है ना, ये नहीं जम रहा मेरे को, ये भी तुम कमेंट कर सकते हो। एक्चुअली फ्रैंकली बोलूं मैं तो तुमको, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, कॉन्सेंट्रेट करना अच्छे तरीके से, ध्यान देना। Ready, let's go. First and foremost thing, India में लॉ है तीन कैटेगरीज के। कमेंट्स uh, करना बंद कर दीजिए थोड़ी के लिए, बिकॉज बहुत जरूरी आइटम पेश करने जा रहा हूं। आइटम मतलब नालायक आइटम मतलब बहुत जरूरी कंटेंट पेश कर रहा हूं। कितने कमीने लोग हो, इमीडिएटली वहां पे खै खै खी खी शुरू हो गया, नालायक लोग। आगे, सो, सबसे पहली चीज इंडिया में कैटेगरीज ऑफ लॉ होते हैं बेटा तीन, ठीक है। तीन कैटेगरीज ऑफ लॉ इंडिया में हम डिस्कस करते हैं, union law, concurrent law and state law. पर इंडिया में लॉ पास करने के जो प्रोसेस है वो दो ही है। एक पास है लॉ पास करने का प्रोसेस है, वो है सेंट्रल प्रोसेस, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं सेंट्रल प्रोसेस। तीन डिफरेंट टाइप्स के लॉज पास करने के प्रोसेस सिर्फ दो, एक है सेंट्रल प्रोसेस और दूसरा है स्टेट प्रोसेस। सर लॉ तीन और प्रोसेस दो, बहुत ना इंसाफी है। हाँ, ना इंसाफी तो है बेटा, पर आपको मैं फ्रैंकली बोलूं तो सेंट्रल प्रोसेस में ही दो टाइप के लॉ पास होते हैं। एक यूनियन लॉ, जो हमने companies act, contract act, sale of goods act, ये हम जो देखने वाले हैं, एलएलपी, ये यूनियन लॉ है, ये भी सेंट्रल प्रोसेस से पास होते हैं। और कॉन्करेंट लॉ भी सेंट्रल प्रोसेस से पास होते हैं बच्चों। कौन से लॉ बच्चों बोलो एक बार, कॉन्करेंट लॉ। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? और स्टेट प्रोसेस से जो पास होते हैं वो सिर्फ होते हैं स्टेट लॉज। स्टेट लॉ मतलब गुटखा बैन, बोलो जुबा केसरी, ठीक है। सो गुटखा बैन, वो ऊंचे लोग ऊंची पसंद, जिंदगी झंड, माणिकचंद, माणिकचंद पता है, माणिकचंद धरीवाल, धरीवाल माणिकचंद बनाता है, ठीक है। गुटखे से कैंसर होता है, आपको पता है माणिकचंद धरीवाल का कैंसर हॉस्पिटल भी है, मतलब इधर से गुटखा भी हम ही खिलाएंगे और कैंसर का ट्रीटमेंट भी हम ही करवाएंगे। समझ रहे हो कितना बड़ा स्कैम है जिंदगी के अंदर। ये गुटखा भी वही खिलाएंगे, ऊंचे लोग ऊंची पसंद, माणिकचंद बोले, ऊंचे लोग ऊंची पसंद, जिंदगी झंड है वो, क्लियर है। वो धरीवाल ही बनाएंगे और इधर कैंसर हॉस्पिटल भी किसका, धरीवाल का। बोले मेडिसिन भी हम देंगे, उधर से खा के आओ, वो रॉ मटेरियल है, इधर हम फिनिश गुड्स बनाते हैं। ऐसे तो हालत है इंडिया में।
एनीवेज, सो यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, और स्टेट में कौन सी होती है बोले एक बार जो स्टेट लिस्ट। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना। तो इस तरीके से हम लॉ पास करते हैं। कैटेगरीज है तीन, प्रोसेस है दो। ये चीज को आपको समझना बहुत जरूरी है। अब <clears throat> सबसे पहले कोई भी लॉ बनाने के लिए, अब मैं दोनों प्रोसेस पैरेलली ले रहा हूं for the purpose of better understanding, तो इसको गौर से याद रखना। दो प्रोसेस मैं पैरेलली ले रहा हूं, सेंट्रल और स्टेट। और सबसे पहली स्टेप होती है किसी भी लॉ बनाने में, वो होता है ड्राफ्टिंग। ड्राफ्टिंग मतलब बच्चों लॉ को लिखना। कोई एक बंदा होना चाहिए जिसको नॉलेज है जो लॉ को लिख पाए। जैसे मैं आपको एक दो एग्जांपल दूंगा, देख के आप शॉक हो जाओगे। दिल्ली से अगर कोई बिलोंग करता है, मेरा दोस्त कोई दिल्ली से है तो जरा हाथ उठाइए कमेंट सेक्शन में कि मैं दिल्ली से हूं। सो, दिल्ली से हूं, हाथ उठाइए, गाली मत देना वहां पे नालायक लोगों, ठीक है। सो, अगर आप आ, लिखने की बात करो तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट आपने अगर सुना होगा, right to information act, right to information act आपको पता है किसने ड्राफ्ट किया था? राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के ड्राफ्टिंग में बहुत सारे लोग थे, पर उसमें से एक मेन पर्सन थे अरविंद केजरीवाल जी, दिल्ली के सीएम, ठीक है। उन्होंने राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट बनाया था। आपने सुना होगा लोकपाल बिल भी अरविंद केजरीवाल जी ने बनाया था, जिसके लिए अन्ना हजारे जी ने अनशन किया था कांग्रेस के खिलाफ कि हमको करप्ट पॉलिटिकल प्रैक्टिस के खिलाफ एक बिल बनाना है, तो उन्होंने लोकपाल बिल का गठन किया था, शायद आपको पता होगा तो, ठीक है। है दिल्ली से, सुभाजीत है, यश है, चलो बहुत बढ़िया। सो आरटीआई बनाया था भैया अरविंद केजरीवाल जी ने, लोकपाल बिल अरविंद केजरीवाल जी ने बनाया था। तो ये ड्राफ्टिंग है, किसी न किसी ने लॉ लिखना जरूरी है। अब बच्चे में कोई इसमें सवाल पूछता है, सर एक चंपत नाम का मेरा स्टूडेंट है, चंपत, ठीक है, ऐसे चपटे से बाल है उसके, ऐसे ऐसे एकदम तेल वगैरह रहता है उसके चेहरे पे, वो मेरे को हमेशा सवाल पूछता पूछता सर, मैं बोला बोल चंपत, सर अरविंद केजरीवाल जी ने जब ड्राफ्ट बनाया तो तो पॉलिटिशियन भी नहीं थे सर। मैं बोला हाँ चंपत, वो तो पॉलिटिशियन में, तो सर क्या ड्राफ्ट कोई भी बना सकता है? मैं बोला चंपत हाँ कोई भी बना सकता है। तो चंपत मेरे को पूछता है सर लॉ अगर कोई भी बना सकता है, ड्राफ्ट कोई भी बना सकता है, तो सर मैं बना सकता हूं, सर तुम बना सकते हो, सर हम दोनों मिलकर बना सकते हैं। मैं बोला चंपत लॉ कोई भी बना सकता है, ड्राफ्ट कोई भी बना सकता है, तू भी बना सकता है, मैं भी बना सकता है, दोनों मिलकर बना सकते हैं, पर हमारी वहां कोई सुनेगा नहीं। हम बना तो देंगे पर कोई हमारी वहां सुनने वाला है क्या? नहीं। तो लॉ नॉर्मली ऐसे पर्सन ने बनाना चाहिए जिसका कुछ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हो, कुछ पॉलिटिकल प्रेशर हो, तो एटलीस्ट वो रखा जाए पार्लियामेंट में। तुम लॉ बना दोगे, वहां घंटा अपने को कोई गिनता नहीं है, क्लियर है? तुमको मेरे को कोई नहीं गिनता, तुम तो अभी स्टूडेंट हो, मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है, औकात ही नहीं है, तुम तो फिर भी स्टूडेंट हो, क्लियर है concept? So drafting is a very important और नॉर्मली ये पॉलिटिकल सपोर्ट वाले पर्सन ने करना चाहिए। जो बंदा ड्राफ्ट करता है बिल को, उसे हम कहते हैं बिल, उसे हम कहते हैं बिल। बिल और एक्ट में क्या डिफरेंस है बच्चों जरा समझिए।
एक्ट ये पार्लियामेंट में लॉ पास होने के बाद बोला जाता है उसे एक्ट, पास होने के पहले इसको हम कहते हैं बिल। बिफोर पासिंग हम इसको क्या कहते हैं? बिल। क्लियर है कंसेप्ट? पार्लियामेंट में जब रखा जाता है तो बिल, पार्लियामेंट में पास हो गया, बन गया एक्ट। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ ना। ये चीज को आपने बड़े अच्छे तरीके से याद रखना है। क्लियर है कंसेप्ट? गाना वाना सुनाने का समय नहीं है बेटा, वेरी सॉरी, ठीक है। बोर्ड के ऊपर ध्यान दीजिए प्लीज, विभूति कॉन्सेंट्रेट करना। So drafting is the first. Drafting के बाद में इस लॉ को पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया जाता है। अब यह है पार्लियामेंट, पार्लियामेंट भारत के लॉ का मंदिर। पार्लियामेंट पता है सबको? पार्लियामेंट, पार्लियामेंट तो सुना होगा, पार्लियामेंट नहीं सुना? दिखाता हूं मैं आपको। पार्लियामेंट जहां पे लोग आते जाते हुए झगड़े करते हैं, एक दूसरे को मारते हैं, मारापीटी करते हैं, बम तमाशे करते हैं, माइक वाइक फेंक के मारते हैं, चेयर वेयर फेंक के मारते हैं, एक दूसरे को पेलते हैं। अनफॉर्चुनेटली अपना पार्लियामेंट है जिंदगी के अंदर। पार्लियामेंट वो जहां पे नोटों के बंडल, घूस के बंडल निकाल के दिखाए जाते हैं। पार्लियामेंट वो जहां पे पप्पू जी सोते हैं, कंसेप्ट समझ में आ रहा है? पार्लियामेंट वो जहां पे लोग मोबाइल के ऊपर गंदे गंदे वीडियो देखते हैं। मां कसम ये न्यूज है, पता है आपको? पार्लियामेंट में बैठ के लोग पॉर्न देख रहे थे। इतने तो बेकार, मतलब इतने बेकार पॉलिटिशियन है अपने, अब क्या बताऊं जिंदगी में। Unfortunately we are ruled by them. Parliament वो, अब क्या बचा जिंदगी में? ये हमारा पार्लियामेंट है, ये पार्लियामेंट है नालायक लोगों का। कैसे लोग हैं जिंदगी के अंदर ये, इनसे अपन रूल किए। बहुत गुस्सा आता है मेरे को, एक आध दिन तो मन कर रहा है जाके खुद ही बॉम्ब फोड़ दूं वहां पे, पर नहीं कर सकते ना, नहीं कर सकते। आगे, सो ये है हमारा पार्लियामेंट। सो सबसे पहला है भैया ड्राफ्टिंग और दूसरा है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में क्योंकि पार्लियामेंट में कुछ अच्छे भी लोग बैठे इसलिए बम फोड़ने का मन भी नहीं होता। पहला है ड्राफ्टिंग, दूसरा है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में इंट्रोडक्शन कहां करना है? तो भैया अगर सेंट्रल कॉन्करेंट लॉ है तो पार्लियामेंट में, और स्टेट लॉ है तो स्टेट लेजिस्लेचर में। पार्लियामेंट में, और स्टेट लॉ है तो कहां पे बोले एक बार? स्टेट लेजिस्लेचर में। Sir what is parliament and what is state legislature? अगर मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो यहां ड्राफ्टिंग कर लिया आपने पार्लियामेंट में, यहां स्टेट लेजिस्लेचर में आपने बिल रख दिया, तो यहां पे हमने रखा है बिल। बिल और एक्ट में डिफरेंस क्या है बच्चों? ये बिल है, सॉरी थोड़ा उल्टा हो गया, वापस लिख के रख दूं। ये है एक्ट और ये है bill. Act is all about after law is passed, bill is law about before law is passed. Clear है concept? So parliament, state legislature, यहां पे इसका फर्स्ट रीडिंग होगा। पार्लियामेंट में आप इसको पहले रीड करोगे, रीड करने के बाद में हम पब्लिक से इनपुट लेंगे, ठीक है। लॉ रीड कर लिया, बिकॉज हमारे लिए लॉ बन रहा है तो हम पब्लिक से इनपुट लेते हैं कि पब्लिक इसके ऊपर क्या बोलना चाहती है। पर पब्लिक तो पागल है, पब्लिक तो किधर भी कुछ भी लिख सकती है। जैसे पब्लिक, उनको पूछा पब्लिक को कि भाई बताओ ये लो आपको कैसा लगा, पब्लिक उसके ऊपर कमेंट क्या करेगी, सोनम गुप्ता बेवफा है, विनोद, क्लियर है कंसेप्ट? ये तो पब्लिक कमेंट करती है जिंदगी के अंदर, क्लियर है कंसेप्ट? सो पब्लिक कुछ भी कमेंट कर सकती है, इसलिए उसके बाद में उन कमेंट्स को फिल्टर करने के लिए बनाई जाती है स्टैंडिंग कमेटी। स्टैंडिंग कमेटी मतलब वो एक्सपर्ट लोग, वो धुरंधर लोग जो इंडस्ट्री के बहुत ताकतवर लोग हैं। हमारे सिलेबस में एक लॉ ऐसा है जिसके लिए तीन स्टैंडिंग कमिटीज का गठन किया गया था, जिसका नाम है companies act. Companies act union law है, जैसे मैंने आपको बोला हमारे सिलेबस में सिर्फ यूनियन लॉज ही है, हमारे सिलेबस में स्टेट लॉज नहीं है। तो कंपनीज एक्ट के लिए ना तीन कमिटीज की प्रस्थापना की गई थी बच्चों, मतलब आपको सुन के बड़ा अचरज होगा। तीन कमेटी जिसके अंदर थी सबसे पहले नारायण मूर्ति कमेटी। नारायण मूर्ति अगर सबको पता होगा तो बताइए कौन से कंपनी के चेयरमैन थे, अभी तो नहीं है पर कौन से कंपनी के चेयरमैन थे प्लीज बताइए जरा। नारायण मूर्ति, फटाफट फटाफट। सब सो गए क्या? देख रहे नहीं देख रहे जिंदगी में? कमेंट ही नहीं आ रहे हैं, हैं? इन्फोसिस, शानदार। सो नारायण मूर्ति कमेटी, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में धवल नारायण मूर्ति नहीं होते, नालायक। इन्फोसिस में होते हैं, टीसीएस में रतन टाटा जी होते हैं। कैसा होगा जिंदा? बजाज, बजाज कहां से आया? नारायण मूर्ति कहां के ये भी नहीं पता क्या? आगे नारायण मूर्ति कमेटी। फिर दूसरी बनाई गई थी कुमार मंगलम बिरला कमेटी। कौन सी कमेटी? कुमार मंगलम बिरला, आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन। आपको एक खास बात पता है कुमार मंगलम बिरला की? एप्पल ना, बहुत बढ़िया। एक नाम मैंने तेरे को एप्पल फेंक के मारा, दवा गया तू बेटा, अब तू मिल मेरे को, तेरे को एप्पल ही खिलाएगा मैं जिंदगी में। सो नारायण मूर्ति कमेटी के बाद में दूसरी कमेटी बनाई थी कुमार मंगलम बिरला कमेटी। आपको कुमार मंगलम बिरला जी की खास बात पता है क्या? बताओ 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 बताओ। यस, सही बात बोली प्रवीण ने। Kumar Mangalam Birla is also a chartered accountant. ये मतलब बिरला जी का बेटा था, घर पे पैसा बहुत था, फिर भी बिरला जी ने बोला अपने बेटे कुमार जी को कि जाओ सीए करके आओ, उसमें कुछ तो भी तथ्य है। तो कुमार जी ने सीए कंप्लीट किया। समझ में आ रहा है? मतलब बड़े बड़े बिजनेस टाइकून भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है। राकेश झुंझुनवाला अगर तुमने सुना होगा, Rakesh Jhunjhunwala the big bull of India. अभी हर्षद मेहता करके एक आ, सोनी लाइव के ऊपर एक सीरीज लॉन्च हुई है हर्षद मेहता स्कैम की, वो देखना, उसके अंदर आपको राकेश झुंझुनवाला का एक कैरेक्टर मिलेगा। फिलहाल वो बिग बुल ऑफ इंडिया है। सिर्फ शेयर ट्रेडिंग के भरोसे पे नेट असेट तीन बिलियन डॉलर के नेट असेट, तीन बिलियन डॉलर मतलब 300 करोड़ डॉलर के नेट असेट है राकेश झुंझुनवाला। तो Rakesh Jhunjhunwala is also a chartered accountant. Clear है? बड़ी बड़ी हस्तियां सीए करके बैठी है भैया। क्लियर है? Narayana Murthy, Kumar Mangalam Birla. And the third committee was sir J J Irani committee. J J Irani committee आपको शायद नहीं पता होगा, पर इनका टाटा के साथ में बहुत बड़ा अफिलिएशन है। टाटा के काफी अच्छे इन्वेस्टर है J J Irani committee. So companies act के लिए तीन कमेटी की यहां पे प्रस्थापना की गई थी। क्लियर है? सो सबसे पहला स्टेप था बेटा ड्राफ्टिंग, दूसरा इंट्रोडक्शन, तीसरा फर्स्ट रीडिंग, चौथा इनपुट फ्रॉम पब्लिक और पांच का डिस्कशन बाय कमेटी जो ये कमेंट्स को फिल्टर करेगा। अब यहां पे आपका ड्राफ्ट सही बन चुका है। अब मतलब ये स्टैंडिंग कमेटी एक्सपर्ट वगैरह के हाथ से चला गया है। ये ड्राफ्ट आपका ऐसा बना है कि आप इसको आप एज अ लॉ करके पार्लियामेंट में प्रेजेंट कर सकते हो।
Once this draft is being presented to the parliament, Vinod नालायक ऋषि, भारत माता की जय कहां से आई विभूति? विभूति ब्लॉक करना पड़ेगा, स्पैम ना करे, मैं पहले ही बोल रहा हूं, ठीक है। ये चीज को आपने बड़े अच्छे तरीके से याद रखना। सो, ये हमारा पहला ड्राफ्ट बन गया जिसको हम पार्लियामेंट के सामने रख सकते हैं। अब, अब कमेंट करना प्लीज बंद कीजिए। अब जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं it is very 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 important, very very important, ठीक है। तो पूरा ध्यान बोर्ड पे, इंडिया का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम मैं आपको समझा रहा हूं, पूरा ध्यान मुझे बोर्ड पे चाहिए, कमेंट्स करना प्लीज बंद कीजिए। जब मैं बोलूं, जब कुछ पूछूं तभी मेरे को आपने बताया। एक बार स्टैंडिंग कमेटी ने लॉ अप्रूव कर दिया, मतलब standing committee is expert, standing committee तो धुरंधर लोग हैं, नारायण मूर्ति, कुमार मंगलम बिरला जैसे, उन्होंने एक बार लॉ को अप्रूव कर दिया तो फिर ये वापस पार्लियामेंट में आता है। पहले पार्लियामेंट में रीड हुआ था, अब ये पार्लियामेंट में पास होगा। अब ये जब पार्लियामेंट में आता है ना, तो पार्लियामेंट में नहीं आता, ये पार्लियामेंट के दो हाउसेस में आता है। आपने शायद सुना होगा पार्लियामेंट के दो हाउसेस होते हैं। हिंदी में एक हाउस को कहते हैं लोकसभा, हाउस ऑफ पीपल, लोकसभा इसे कहते हैं हाउस ऑफ पीपल, और हिंदी में दूसरे हाउस को कहते हैं राज्यसभा, जिसे एक और नाम से जाना जाता है house of state councils. State के काउंसिल मतलब स्टेट के representative. So house of people Lok Sabha, जिसमें एमपीज बैठते हैं, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, खासदार जिनको हम कहते हैं ना, खासदार, वो यहां पे बैठते हैं, एमपीज, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। और राज्यसभा में बैठते हैं मेंबर ऑफ स्टेट काउंसिल, जिनको इलेक्ट किया जाता है एमएलए से, elect by MLA, member of legislative assembly. वो मैं बताऊंगा, जस्ट वेट। अब लोकसभा के अंदर टोटल मेंबर्स होते हैं बच्चों 545, मतलब 545 इज अ मैक्सिमम डिजिट, इससे कम भी हो सकते हैं, ठीक है। राज्यसभा में मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स होते हैं बच्चों 245। 245 में से 12 ये प्रेसिडेंट इलेक्ट करता है। बहुत काम की चीज बोल रहा हूं, इसके हर एक चीज को दिमाग में छपा देना, ये आपको आगे काम में आएगा। 12 प्रेसिडेंट इलेक्ट करता है और 233 मेंबर ये member of legislative assembly elect करते हैं। प्रेसिडेंट इलेक्ट करेगा 12 और बचे हुए member of legislative assembly elect करेंगे। अब सबसे पहली बात तो आपको इसके बीच का डिफरेंस समझ में आना चाहिए कि लोकसभा और राज्यसभा के बीच का डिफरेंस क्या है। What exactly is Lok Sabha and what exactly is the Rajya Sabha, यही चीज आपको शायद समझ में नहीं आएगी, तो पहले ये समझा दूं। अभी 2019 में जो इलेक्शन हुए और आपने जिनको चुन के दिया, 2019 में आपने जो गवर्नमेंट चुनी वो थी मोदी जी वाली सरकार, जिनको स्पष्ट बहुमत से 300 प्लस वोट मिले थे, nearly if I am not wrong 335 के आसपास वोट मिले थे बीजेपी सरकार को, और मोदी जी को वापस से पंतप्रधान बनाया गया। मित्रों, जब मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के 545 लोगों में से जब आप 300 से ज्यादा लोग एक पक्ष के चुनते हो तो उसे स्पष्ट बहुमत वाली सरकार कहा जाता है। सर मिनिमम कितने चाहिए? सर चंपत अपना, सर मिनिमम कितने चाहिए? मिनिमम तुमको 272 सीटें चाहिए टू क्रिएट अ सरकार। मतलब 545 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में से 272 अगर एक पार्टी के सिलेक्ट हुए हैं पूरे इंडिया में से, तो वो बन जाएगी स्पष्ट बहुमत वाली सरकार, उसी पार्टी का प्राइम मिनिस्टर बनेगा। जैसे इस बार बीजेपी को 2019 में बीजेपी को 300 प्लस सीटें मिली, स्पष्ट बहुमत से सरकार चुनी गई, 272 से ज्यादा ही है 300, मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। 214 में जब मोदी जी का इलेक्शन हुआ था बीजेपी का, तो एक्चुअली बीजेपी को उस वक्त 280 290 सीटें मिली थी, तभी भी मोदी जी को ही प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। तो 272 के ऊपर एक सीट भी मिल गया तो भी स्पष्ट बहुमत वाली सरकार बोली जाएगी। और ये सिर्फ बीजेपी को नहीं मिला था, बीजेपी के पार्टी को कहा जाता है एनडीए। एनडीए का नाम है national democratic alliance. National democratic alliance, ये बहुत सही पॉलिटिक्स में आपको बोल रहा हूं, बोर्ड पे अच्छे से ध्यान देना। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस का मतलब है बीजेपी और अलाइड पार्टीज। बीजेपी और अलाइड पार्टीज मतलब देश में बीजेपी है एक मेन पार्टी और स्टेट वाइज जो उसके अलाइड पार्टी है वो, जैसे महाराष्ट्र में मुझे पता है कि बीजेपी के साथ अलाइड पार्टी थी शिवसेना, अभी नहीं है, अभी तो झगड़े हो गए, पर उस वक्त बीजेपी के साथ कोई अलाइड पार्टी थी तो वो थी शिवसेना। कंसेप्ट समझ में आया? So national democratic alliance is a BJP plus allied parties. और आपने एक और नाम सुना होगा यूपीए, यूपीए जिसे कहा जाता है united progressive alliance, united progressive alliance. और यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस में है Congress plus allied parties, Congress plus allied parties मतलब कांग्रेस ये मेन पार्टी रहेगी और स्टेट वाइज उसके अलाइड पार्टी चेंज होंगे। जैसे महाराष्ट्र में है कांग्रेस और शरद पवार जी की राष्ट्रवादी कांग्रेस, दोनों मिलकर बनता है UPA government, united progressive alliance. So basically देखा जाए तो अगर एनडीए ने भी 272 में सीटें ले ली तो भी बीजेपी और अलाइड पार्टीज ही ये स्पष्ट बहुमत में सेंटर में रहेंगे। सेंटर में सेंट्रल गवर्नमेंट वाली सरकार, जहां हम प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट करते हैं उसे हम कहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट वाली सरकार। क्लियर है कंसेप्ट सबको? तो 272 वोट चाहिए 545 में से, तो आप बना सकते हो एक सेंट्रल गवर्नमेंट वाली सरकार, पीएमओ ऑफिस, एक प्राइम मिनिस्टर वगैरह। क्लियर है कंसेप्ट? ये चीज आपको समझ में आई क्या? फटाफट मुझे यहां पे बताइए, फटाफट बताइए कि ये चीज आपको यहां पे समझ में आई क्या?
मैं वेट कर रहा हूं थोड़ा सा, फटाफट बताइए, यहां तक समझ में आएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे बनती है प्राइम मिनिस्टर वाली? पक्का समझ में आया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे बनती है? सो एनडीए मतलब वापस से एक बार बोल दूं, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस मतलब BJP plus allied parties, UPA United Progressive Alliance मतलब कांग्रेस प्लस अलाइड पार्टीज। 2014 में एनडीए जीता था, 2019 में भी एनडीए जीता था, इसलिए बीजेपी के जो मेन लीडर है मोदी जी, वो बने हैं आपके क्या prime minister. So I hope ये समझ में आया होगा सबको। चलो बहुत बढ़िया, I hope so ये क्लियर है। पर आपने एक चीज अगर नोटिस की होगी तो देश के प्राइम मिनिस्टर के साथ में स्टेट में चीफ मिनिस्टर भी होता है, स्टेट में चीफ मिनिस्टर भी होता है, यह भी आपने सुना होगा। अब स्टेट के चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन अलग होते हैं, आपने यह भी सुना होगा। मतलब 2019 में आपने जो इलेक्शन लिए थे उसके अंदर आपने मोदी जी को वोट दिया था, लेकिन महाराष्ट्र में 2019 में एक और इलेक्शन हुए थे और 2015 में इलेक्शन हुए थे चीफ मिनिस्टर सिलेक्ट करने के लिए, तब चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र में सिलेक्ट हुए थे देवेंद्र फडणवीस जी। अभी तो महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे जी है चीफ मिनिस्टर, पर उस वक्त अभी उद्धव ठाकरे का एग्जांपल मैं इसलिए नहीं दे रहा हूं क्योंकि बेसिकली उद्धव ठाकरे जी की सरकार इस बार मिली जुली हुई है, तीन चार पार्टीज मिलकर उन्होंने सरकार बनाई है। तो आप चीफ मिनिस्टर जो सिलेक्ट करते हो वो आप सिलेक्ट करते हो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, क्लियर है? प्राइम मिनिस्टर आप सिलेक्ट कर सकते हो लोकसभा राज्यसभा में, वो सेंटर की प्रोसेस है। आप चीफ मिनिस्टर जो स्टेट का चीफ मिनिस्टर सिलेक्ट करते हो, आपके हर एक स्टेट का एक एक चीफ मिनिस्टर होगा। दिल्ली जी, दिल्ली का अरविंद केजरीवाल जी है, वैसे हर एक स्टेट का चीफ मिनिस्टर है, वो चीफ मिनिस्टर आप सिलेक्ट करते हो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो ये है बच्चों state legislative assembly. Legislative, legislative मतलब लेजिस्लेचर बनाना, लेजिस्लेचर बनाना मतलब लॉ बनाना। State legislative assembly, state legislative assembly को अगर हम हिंदी में बोले तो बोला जाता है बच्चों विधानसभा। आपने हिस्ट्री के साथ सिविक्स अगर पढ़ा होगा कभी बचपन में तो उसमें विधानसभा और विधान परिषद का ये पूरा कच्चा चट्ठा दिया था। और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, काउंसिल इसको कहा जाता है विधान परिषद, विधान परिषद। क्लियर है? जब आप चीफ मिनिस्टर चूज करते हो वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का हेड होता है चीफ मिनिस्टर। क्लियर है? अभी उद्धव ठाकरे जी है हमारे इसमें, आपके यहां पे अरविंद केजरीवाल जी है दिल्ली में, बाकी और अलग अलग ममता दीदी वेस्ट बंगाल में। ऐसे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जो लीडर होते हैं उन्हें हम चीफ मिनिस्टर बनाते हैं। सो विधानसभा, विधान परिषद, विधानसभा में जो बैठते हैं हम उसको कहते हैं MLAs, member of legislative assembly, इनको हम प्यार से आमदार भी कहते हैं, आमदार। और अगर आप यूपी वगैरह से बिलोंग करते हो, उत्तर प्रदेश से, उत्तरांचल वगैरह से, बिहार वगैरह से, वहां इनको कहा जाता है विधायक। विधायक, चाचा विधायक है हमारे, कई बार आपने सुना होगा चाचा विधायक है हमारे। क्लियर है? सो इन्हें कहते हैं आमदार। और लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स को कहते हैं MLC, member of legislative councils. Clear है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना। आमदार ये स्टेट के फंड्स के लिए, स्टेट के लिए वर्क करता है, खासदार ये देश के लिए वर्क करता है। क्लियर है कंसेप्ट? ये डिफरेंस आपको समझ में आना चाहिए। खासदार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, आमदार member of legislative assembly, member of legislative council, member of legislative assembly. ये चीज को फिट करके दिमाग में बिठा देना। और अब जो मैं बोल रहा हूं वो बहुत ज्यादा जरूरी है। ये जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली होते हैं, वही लोग यहां पे 233 मेंबर इलेक्ट करते हैं इन द केस ऑफ, 233 मेंबर इलेक्ट करते हैं in the case of Rajya Sabha. Clear है? एमएलए ही इलेक्ट करते हैं 233 member in the case of Rajya Sabha. Clear है? अभी अभी कुछ दिन पहले न्यूज आया था कि बीजेपी का अब राज्यसभा में भी मेजोरिटी क्रिएट हो चुका है, वो भी तगड़ा वाला। क्लियर है सब? तो अब कोई भी, मतलब आपने देखा धारा 370 जब हटाया गया कश्मीर वाला, तो लोकसभा में भी बीजेपी था, राज्यसभा में भी बीजेपी था, तो लोकसभा से भी उन्होंने पास करवा लिया, राज्यसभा से भी पास कर लिया। मतलब अगर मैं सिंपली बोलूं तो राज्यसभा में जो 245 मेंबर्स है उसमें से हमको नियरली 123 मेंबर चाहिए स्पष्ट बहुमत वाले राज्यसभा में, स्पष्ट बहुमत वाले 123 मेंबर चाहिए राज्यसभा में। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? सो राज्यसभा में 123 मेंबर हमको चाहिए जो स्पष्ट बहुमत से हमको लॉ पास करके दे। तो अभी सेंटर में भी बीजेपी था, राज्यसभा में बीजेपी था और मैक्सिमम स्टेट में भी बीजेपी था, तो मैक्सिमम एमएलए के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो भी बीजेपी के थे, तो उन्हें धड़ धड़ करके 370 पास कर लिया। ऐसा कहा जाता है कि लॉकडाउन के पहले के छह महीने की जो सरकार थी that is the most productive सरकार, जिन्होंने नियरली सिक्स मंथ्स के अंदर मोर देन 125 लेजिस्लेशंस एंड अमेंडमेंट्स को पास किया है। इनका प्रोडक्टिविटी रेशियो 130% के आसपास था, जो अभी तक के हिस्ट्री में कभी भी सत्तर अस्सी सालों में मीट नहीं हुआ है। इतने फटाफट लॉ पास किए बिकॉज लोकसभा में भी सेम सरकार है, राज्यसभा में भी सेम सरकार है। यह है आपका इलेक्शन का क्राइटेरिया। क्लियर है? जब आप स्टेट गवर्नमेंट में चीफ मिनिस्टर को चूज करते हो, जब आप ये सुनोगे कि चीफ मिनिस्टर चूज करना है तो आप एमएलए को, मतलब आमदार, मतलब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को चूज करते हो। जब आप लोकसभा में प्राइम मिनिस्टर को चूज करते हो तो ऐसे सिचुएशन में हम खासदार एमपीज को चूज करते हैं, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को चूज करते हैं। एमएलसी हम चूज नहीं करते। एमएलसी ये नॉर्मली नगर परिषद, नगर पालिका, इनके रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, जैसे गांव के मुखिया, नगर परिषद, तालुका प्लेस के मुखिया, ये लोग इसके अंदर बैठते हैं। कॉर्पोरेटर्स मिलकर जिनको चूज करते हैं वो एमएलसी में बैठते हैं। एमएलए जिनको चूज करते हैं वो बैठते हैं आपके राज्यसभा में। 12 प्रेसिडेंट यहां पे चूज करेगा, ये एक खास बात है। प्रेसिडेंट राज्यसभा में जो 12 मेंबर्स चूज करते हैं ना, प्रेसिडेंट राज्यसभा में 12 मेंबर्स जो चूज करते हैं वो अलग अलग कास्ट, क्रीड, रिलीजन, अलग अलग फंक्शन के होते हैं। Sachin Tendulkar was a member of Rajya Sabha, sports culture से उनको इलेक्ट किया गया था। अगर मैं दूसरा बोलूं Javed Akhtar lyricist, he is also member of Rajya Sabha. Vijay Mallya जिन्होंने किंगफिशर का फ्रॉड किया, at once upon a time he was also a member of Rajya Sabha. उन्होंने राज्यसभा के इंफ्लुएंस का यूज करके ही किंगफिशर का फ्रॉड किया था विजय माल्या ने। ये चीज को आपने याद रखना। सो ये बहुत नॉलेजेबल चीज है, इस चीज को आपने अच्छे से याद रखना। क्लियर है? इस बार तो महाराष्ट्र की स्टेट गवर्नमेंट बहुत फेमस हुई है अलग अलग चीजों के वजह से। पहले झगड़े, भैया उद्धव ठाकरे इनके झगड़े, शरद पवार जी के झगड़े, उसकी वजह से मतलब इस बार महाराष्ट्र में बीजेपी मेजोरिटी वोट जीतने के बाद भी चीफ मिनिस्टर बीजेपी का नहीं है, शिवसेना, राष्ट्रवादी कांग्रेस, ऐसे छोटे सभी के सभी दूसरे पार्टीज ने, अपोजिशन पार्टीज में दल बना के उद्धव ठाकरे जी को चीफ मिनिस्टर दे दिया। ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है, जो मेजोरिटी वोट है उसको चीफ मिनिस्टर नहीं है, बचे हुए सबने मिलकर एक पार्टी बना ली और चीफ मिनिस्टर घोषित कर दिया, ये भी होता है। अभी कंगना रनौत की वजह से था, अभी सुशांत सिंह राजपूत की वजह से था। महाराष्ट्र गवर्नमेंट का क्या चल रहा है हमको ही जिंदगी में यहां पे समझ में नहीं आ रहा। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ ना। तो ये चीज को आपको समझ में आना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये मैंने आपको पूरा कच्चा चिट्ठा खोल कर रख दिया कि भैया लोकसभा राज्यसभा क्या होता है, state legislative assembly, state legislative council क्या होता है, इसको हम प्राइम मिनिस्टर जी के वक्त इलेक्ट करते हैं, इसको हम चीफ मिनिस्टर जी के वक्त इलेक्ट करते हैं। जो हमने एमएलए इलेक्ट किए हैं उस वही राज्यसभा के में दो सौ तैंतीस मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं, बारह प्रेसिडेंट इलेक्ट करते हैं। एनडीए मतलब बीजेपी अलाइड पार्टीज, यूपीए मतलब कांग्रेस और अलाइड पार्टीज। और इसमें भी अगर एक मैं खास बात बताऊं, बहुत अच्छे से बहुत खास बात अगर मैं बताऊं, तो आपने कभी देखा होगा तो इलेक्शन के वक्त दो तीन राज्यों के ऊपर बहुत ज्यादा नजर रहती है। दो तीन राज्यों पे, एक रहता है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश पे बहुत ज्यादा नजर रहती है। इसके पीछे रीजन है, अगर आप देखो तो लोकसभा की जो हमने फाइव फोर फाइव सीट्स बोली ना, तो उसमें से लोकसभा की अस्सी सीटें, पांच सौ पैंतालीस सीटों में से अगर हम छत्तीस स्टेट्स और यूनियन टेरिटोरीज बोले, छत्तीस स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटोरीज में से सिर्फ उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें हैं लोकसभा की। पांच सौ पैंतालीस सीटें में से अस्सी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट सिर्फ उत्तर प्रदेश से आते हैं अगर मैं बोलूं तो। उसके ऊपर अगर मैं बोलूं तो Maharashtra is the second, I guess Maharashtra is the second जहां पे अड़तालीस सीटें हैं लोकसभा की। उसके बाद में अगर मैं बोलूं तो बिहार में चालीस सीट्स है लोकसभा की। उसके बाद में अगर मैं बोलूं तो उनतालीस सीट्स आपकी आती है तमिलनाडु में, और वेस्ट बंगाल में भी काफी अच्छी सीट्स है, if I am not, yes forty two seats West Bengal में है। ऐसा कहा जाता है कि अगर आप ये चार पांच स्टेट में लोकसभा की इलेक्शन जीत गए तो आपकी गवर्नमेंट को कोई भी हरा नहीं सकता, बिकॉज मेजोरिटी चंक यही स्टेट्स लेके चले जाते हैं। यह है इंडिया की पॉलिटिकल सिस्टम। और इस पॉलिटिकल सिस्टम, सर आप ये पॉलिटिकल सिस्टम इतनी ज्यादा ताकत से क्यों बता रहे हो, क्यों इतना सारा आप एक्सप्लेन कर रहे हो, क्या जरूरत है इतना सारा, हम फाउंडेशन के छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, आपने पूरा Lok Sabha, Rajya Sabha, chief minister, prime minister, पूरी दुनिया खोल के रख दी हमारे सामने। बेटा दुख होता है जब फाइनल पे भी बच्चे को ये चीजें नहीं समझ में आती ना, बड़ा दुख होता है, उसको पता नहीं रहती, बड़ा दुख होता है। और ये तुमको यहीं से पता होना चाहिए क्योंकि इंडिया की लॉ पास करने की सिस्टम ही ये है। इंडिया का कोई भी लॉ पास आप देख लो, कोई भी लॉ, मतलब आपका contract, sale of goods, partnership, payment of bonus, payment of gratuity, provident fund, employee state insurance fund, companies act, FEMA, SEBI, CICRA, competition, banking, insurance, IRDA, industrial dispute act, minimum wages act, any goddamn law you take doesn't matter. ये पास होना है तो यहीं से पास होना है। लोकसभा में उसको दो सौ बहत्तर वोट लगेंगे। हर लॉ पास होने के लिए लोकसभा में दो सौ बहत्तर से ज्यादा वोट लगते हैं। पांच सौ पैंतालीस में से दो सौ बहत्तर एमपीज जब बोलेंगे तो वो लॉ बनेगा। राज्यसभा में से दो सौ 45 में से 123 लोग जब हां बोलेंगे तो वो लॉ बनेगा और तभी जाके लॉ पास होता है, अदरवाइज नहीं। स्टेट में, अब स्टेट का तो वेरिएबल है, 36 स्टेट यूनियन टेरिटरीज के नंबर हम यहां पे नहीं दे सकते, आप आपके स्टेट के चेक कर लेना। जब स्टेट में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में मेजोरिटी से आप वोट पास करोगे तो वो लॉ बनेगा। स्टेट लॉ, महाराष्ट्र में गुटखा बैन हुआ है, मेजोरिटी वोट मांगे हैं, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में मेजोरिटी वोट लिए है, तब जाके महाराष्ट्र में गुटखा बैन हुआ है। गुजरात में तब जाके लिकर बैन हुई है। ये अगर आपको नहीं पता तो आपको यही नहीं पता कि लॉ के ऊपर वोट कौन करता है। यही वो लोग हैं जो लॉ के ऊपर वोट करते हैं और लॉ को पास करते हैं, और तभी जाके इंडिया का लॉ क्रिएट होता है, अदरवाइज इंडिया का लॉ क्रिएट नहीं होता। अब बच्चा फाइनल तक पहुंच जाता है, उसको यह तक नहीं पता होता कि लॉ कहां पास होता है। कहां पास होता है सर? पार्लियामेंट में। कैसे पास होता है? हम्म, हम्म, होता है सर। अबे कैसे? फाइनल लेवल पे शर्म नहीं आती तुम्हें? इंडिया में लॉ पास कैसे होता है पूछने पूछना पड़ता है जिंदगी में। पूछा डन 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 आना चाहिए, कितने मेंबर, कौन, कैसा पॉलिटिक्स है, क्या लीगल सिस्टम चलता है, यही नहीं पता तुम क्या लॉ पढ़ोगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं तो पढ़ा ही नहीं सकता, मैं माफ कर दो मेरे को, ये नहीं पढ़ना, मैं लॉ नहीं पढ़ा सकता, मैं छोड़ दूंगा पढ़ाना, simple as that. But this is how the law should be taught, simple as that. जब आपको पॉलिटिकल सिस्टम हाथ में होगा, लॉ पॉलिटिशियंस ही बनाएंगे, यही गवर्नमेंट है जो लॉ बनाती है आपके लिए, तो इनको तो समझना जरूरी है ना। This is how the law is made in India. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ ना। अब ये चीज को आपको लिखना है, ठीक है, ये चीज को आपको लिखना है। इसके लिए मैं और थोड़ा सा स्टार्टिंग में आपको बता दूं कि एग्जैक्टली मैं क्या बोलना चाहता हूं, ठीक है, बड़े अच्छे तरीके से बोर्ड के ऊपर। अच्छा ये समझ में आएगा पहले मुझे कमेंट्स में बताइए प्लीज, मतलब मैं आगे बढ़ूं, अदरवाइज घाई ना हो जाए। फटाफट फटाफट कमेंट्स में बताइए समझ में आया क्या। चलो जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया। चलो सीपीटी के बच्चों को ये समझ में आ गया, मतलब फाइनल तक का मेरा टेंशन खत्म हो गया, ठीक है। फाइनल तक के आप मुझसे पढ़ो ना पढ़ो, पर ये दिमाग में फिट करके लेके चल जाना, ठीक है, किसी से भी पढ़ो, डजेंट मैटर, बट फाइनल में ये बंदे को एटलीस्ट सीपीटी से पता होना चाहिए इंडिया में लॉ पास कैसे होता है। क्लियर है कंसेप्ट? ये चीज को आपने बड़े अच्छे तरीके से याद रखना, this is what we require, ठीक है। अब पार्लियामेंट, चलो यहां पे लॉ पास हो गया, यहां पे लॉ पास हो गया, इसके बाद का कोई प्रोसेस है क्या? हाँ जरूर है। लोकसभा और राज्यसभा में लॉ पास होने के बाद वो आता है प्रेसिडेंट के पास में। लोकसभा राज्यसभा ने पास कर दिया, then it will come to president. अभी फिलहाल इंडिया के प्रेसिडेंट जी कौन है बताइए मुझे फटाफट। हाँ स्क्रीनशॉट लेने दूंगा मैं, लिखने भी दूंगा बेटा, जस्ट वेट। इंडिया के प्रेसिडेंट कौन है फटाफट बताइए बच्चों, लिखो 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 लिखो। Thank you so much Aadi, notes बनाने दूंगा बेटा, डोंट वरी, पहले मेरे को समझाने दो पूरा। इंडिया के प्रेसिडेंट बताइए कौन है फटाफट। यस, रामनाथ कोविंद, रामनाथ कोविंद जी इंडिया के प्रेसिडेंट है फिलहाल। बोलो यस और नो। रामनाथ कोविंद जी, बहुत बढ़िया, सबको पता है रामनाथ कोविंद जी है। तो अब लॉ, अब लॉ लोकसभा ने पास कर लिया, राज्यसभा ने पास कर लिया मेजोरिटी से, रामनाथ कोविंद जी के पास आएगा। रामनाथ कोविंद जी के पास क्यों आएगा? कोई मुझे रीजन बोल सकता है फटाफट बताइए एक मिनट के अंदर कमेंट्स में। रामनाथ कोविंद जी ही क्यों पढ़ेंगे? रामनाथ कोविंद जी ही क्यों पढ़ेंगे? चलो फास्ट बताइए।
मतलब प्रेसिडेंट ही क्यों पढ़ेगा, प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं पढ़ाएगा? पास तो प्राइम मिनिस्टर ने किया है, तो रामनाथ कोविंद जी क्यों पढ़ेंगे? He is a president? नहीं, दैट्स नॉट अ रीजन। आपने अगर सिविक्स ठीक से पढ़ा, यस, सी एल वन ने सही आंसर दिया है, he is the first person of India. President of India is the first person of India. Civics में बचपन में लिखा था प्रेसिडेंट ये इंडिया का पहला नागरिक होता है, राष्ट्रपति ये इंडिया का पहला नागरिक होता है। When a president is the first person of India, India का हर पहला लॉ पास करने का और रीड करने का पहला पावर है प्रेसिडेंट का। आपको पता है प्राइम मिनिस्टर कोई भी बंदा चल जाएगा जिसके ऊपर केसेस लगे हैं, जिस जिसको जेल में डाला गया है, जिसके ऊपर केसेस चल रहे हैं, वो भी प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। कितने तो भी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर करप्शन के केसेस चलते हैं, पर प्रेसिडेंट ये एकदम क्लीन पिक्चर वाला, कोई दामन में दाग नहीं चाहिए, क्लीन चिट वाला व्हाइट वॉश बंदा होना चाहिए प्रेसिडेंट। उसके सिवा नहीं। educational क्वालिफिकेशन ताबड़तोड़, दो चार अवार्ड मिले होंगे तो जबरदस्त वाली बात, उसके ऊपर किसी ने एफआईआर भी नहीं करना चाहिए, गवर्नमेंट के किसी इंस्टीट्यूशन से नोटिस भी नहीं होना चाहिए। आप कोई भी प्रेसिडेंट उठा के देख लो, प्रतिभाताई पाटिल, प्रणब मुखर्जी, रामनाथ कोविंद, मेरे फेवरेट वाले people's president APJ Abdul Kalam Azad. So basically ये लोग वो लोग हैं जिनको गवर्नमेंट की तरफ से कई सारे अफिलिएशंस मिले हैं, ताबड़तोड़ educational क्वालिफिकेशन है और जिंदगी में इनके ऊपर किसी ने कोई केस नहीं किया, दामन में कोई दाग नहीं है। तो प्रेसिडेंट पहला नागरिक ऐसा होना चाहिए जिसके दामन में दाग ना हो। प्राइम मिनिस्टर वगैरह सब चलेंगे, चीफ मिनिस्टर भी, भी केसेस चलते हैं, प्रेसिडेंट नहीं बेटा। क्लियर है कंसेप्ट? सो दोनों लेवल पे लॉ पास करने के बाद में प्रेसिडेंट उसको हां बोलेगा क्योंकि वो फर्स्ट पर्सन ऑफ इंडिया है। सवाल यह है क्या प्रेसिडेंट लॉ को रिजेक्ट कर सकता है? अगर उसके मन में आया, वो बोलता है कि नहीं भाई पार्लियामेंट में पास हुआ चलेगा, ये इधर स्टेट लेजिस्लेचर में पास हुआ चलेगा, मेरे को पसंद नहीं आया, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, आज थू। प्रेसिडेंट बोले मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, आज थू, एक कैसा लॉ बनाया के रखा, बिल्कुल पसंद नहीं आया, तो प्रेसिडेंट लॉ को रिजेक्ट कर सकते हैं क्या? बताइए मुझे कमेंट्स में फटाफट, यस और नो। यस, प्रेसिडेंट लॉ को रिजेक्ट कर सकते हैं, पर सवाल है प्रेसिडेंट लॉ को कितने बार रिजेक्ट कर सकते हैं? सब, बहुत सारे लोगों ने यस बोला है, तो मैं बोल दूं president can reject law only one time, reject law only one time, only one time, सिर्फ एक बार वो किसी भी लॉ को रिजेक्ट कर सकते हैं। उसके साथ रीजन भी उनको देना पड़ेगा क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं। अगर समझो हमने कंपनीज एक्ट पास किया, रामनाथ कोविंद जी के पास आया, रामनाथ कोविंद जी ने देखा लॉ, अरे यार इसमें कुछ तो प्रॉब्लम है, वो इसको रिजेक्ट कर देंगे, साथ में रीजन दिखेंगे कि this law is not drafted regularly. ये लॉ वापस से, अगर ये लॉ रिजेक्ट हो गया तो वापस से आएगा लोकसभा में, लोकसभा में डिस्कस किया जाएगा, राज्यसभा में डिस्कस किया जाएगा, दोनों जगह पे पास होकर अगर वापस प्रेसिडेंट के पास आया तो प्रेसिडेंट सेम लॉ को वापस रिजेक्ट नहीं कर सकता, भले ही प्रेसिडेंट के सजेशन माने हो या ना माने हो, क्योंकि इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स ने जब हां बोल दिया तो एक सिंगल पर्सन उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता।
कंसेप्ट समझ में आ रहा है? ये चीज को याद रखना, वो रिजेक्ट कर सकता है पर एक बार, और अगर वापस वैसा का वैसा लॉ आया या अमेंड होके आया तो प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते। ये सिंपल सी बात होती है। एक बार प्रेसिडेंट, अच्छा स्टेट के केस में इस लॉ को कौन अप्रूव करेगा प्रेसिडेंट की जगह पे? Governor, governor of the state. India के, महाराष्ट्र के गवर्नर मुझे पता है, बाकी स्टेट्स के नहीं पता। महाराष्ट्र के है भगत सिंह गौशाली। क्लियर है? अभी बहुत ज्यादा इनका नाम आया था क्योंकि महाराष्ट्र में झगड़े चल रहे थे, तो कई बार गवर्नर को रिक्वेस्ट किया गया था कि भैया चेंज कीजिए चीफ मिनिस्टर, बहुत वांदे चल रहे हैं। सो गौशाली जी है महाराष्ट्र की गवर्नर, आप आपके स्टेट के याद रखना जरूर। फिर उसके बाद में लोकसभा हो गया, राज्यसभा हो गया, प्रेसिडेंट हो गया, फिर लॉ पास किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से, और तीन चीजें डिक्लेयर की जाती है, कौन से डेट से कौन से एरिया में कितने सेक्शंस अप्लीकेबल करने हैं, कौन से डेट से कौन से एरिया में कितने सेक्शन उस लॉ के अप्लीकेबल करने हैं। अगर मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो आपका कंपनीज एक्ट जो है ना, कंपनीज एक्ट वो अप्लीकेबल होना शुरू हुआ था बच्चों 12 सितंबर 2013 से अप्लीकेबल होना शुरू हुआ था entire India including Jammu and Kashmir में। और कितने सेक्शंस अप्लीकेबल होना शुरू हुआ था तो 90 सेक्शन प्राइमरीली कंपनीज एक्ट के अप्लीकेबल किए गए थे। ये है सेम स्टेट में तीन चीजें डिक्लेयर की जाएगी गुटखा लिकर में, कौन से दिन से कौन से एरिया में उस लॉ के कितने सेक्शन अप्लीकेबल होंगे। ये है इंडिया में लॉ पास करने का प्रोसेस, ये छोड़ के कोई प्रोसेस नहीं है। क्लियर है कंसेप्ट? आप जो भी लॉ देख लो इसी से पास हुआ होगा। समझ में आया तो कृपया लाइक ठोकिए, मुझे कमेंट में बताइए आपको समझ में आया तो मैं खुश हो जाऊंगा कि ना एटलीस्ट बच्चे को ये तो भी पता है कि किस तरीके से लॉ पास किया जाता है। क्लियर है कंसेप्ट? अब आपको अगर लिखना है तो मैं बैक जाता हूं, ठीक है। जो भी चीजें आपको लिखनी है, एक पेज लेना, एक पेज, उसके अंदर दो कॉलम करना, लेफ्ट साइड में सेंट्रल लिस्ट लिखना, राइट साइड में स्टेट लिस्ट आप लिख सकते हो। कहां से लिखना शुरू करोगे तो you can start from here, यहां से लिखना शुरू कर सकते हो। एक पेज पे दो पार्ट्स। समझ में आया जरूर बताइएगा, पसंद आया क्या वो भी बताइएगा। गो फॉर इट फर्स्ट। चलो शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। समझ में आया तो बहुत बढ़िया। Veto power, second time veto power नहीं, वेटो पावर का मतलब ही एक होता है सी एल वन की एक ही बार यूज होगा। वेटो पावर में ओनली मींस वन। पौंडीचेरी डॉक्टर किरण बेदी, शानदार, थैंक यू तुषार, बहुत बढ़िया। सबको अगर समझ में आ रहा है तो स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए। सब चैप्टर के लाइव होंगे, बता नहीं बेटा धवानी फिल फिलहाल चैप्टर्स बता दिए साक्षी मैंने ऑलरेडी कितने चैप्टर्स है, कल का लेक्चर देखिए। पेपर में फाउंडेशन में डेफिनेशन के सेक्शन लिखना जरूरी है और कंपनीज एक्ट के डेफिनेशन के, बाकी नहीं लिखा तो भी चलेगा। इंटर और फाइनल से वो बहुत जरूरी हो जाता है बेटा।
चलो डन एवरीबॉडी। ओके, स्क्रीनशॉट फटाफट निकाल लीजिए। हाँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये चीज आपके काम में आएगी। हो गया स्क्रीनशॉट लेना। अगला स्क्रीनशॉट ये ले लीजिए। चलो डन। नेक्स्ट, ये लिस्ट के स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए, आपको पता रहेगा कौन से स्टेट में कितने हैं। ये थोड़ा ओल्ड लिस्ट है तो कोई अगर स्टेट का डिवीजन हुआ है तो वो इसमें नहीं होगा बेटा। डन, नेक्स्ट, डन, नेक्स्ट, इसका एक फोटो खींच लीजिए। अच्छा, सो यहाँ पे आपका लॉ पास करने का प्रोसेस बच्चों होता है खत्म। एक कुछ बच्चे मेरे को सवाल पूछते हैं, सर चंपत है चंपत, चप्पड़ बाल, मुंह पे तेल, एकदम सर सर सर। मैं बोला चंपत बोल भाई। सर मैं बोला अरे नालायक चंपत बोल। सर बोलेगा सर हमें ना सर अर्जेंट में लॉ पास करना है, अर्जेंट में। बोला इतनी अर्जेंसी? हाँ सर अर्जेंट में लॉ पास करना है सर, 20 दिन में लॉ पास हो जाना चाहिए सर, कोई तरीका है क्या? मैं बोला है चंपत। सर बोले कौन सा? तो मैंने चंपत को बोला Champat joint session. Sir joint session, joint joint, मतलब चंपत नालायक सस्ते नशे वाला जॉइंट सेशन नहीं, जॉइंट सेशन मतलब दो हाउसेस एक साथ बैठते हैं। जब आपको अर्जेंसी में कोई लॉ पास करना है बेटा तो आप लोकसभा और राज्यसभा ये दोनों हाउसेस को एक साथ बिठा सकते हो। हाँ, और इंडिया में 70 साल की हिस्ट्री में दो ही लॉ ऐसे पास हुए हैं और एक सिर्फ कंसिडर हुआ था। वो दो लॉ है जिनके एग्जांपल मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूं। That is dowry prohibition act 1961 वाला जो 1960 में पास हुआ था, इसलिए 60 लिखा है। Banking services repealation commission bill, ये सिर्फ बिल था, ये पास नहीं हुआ ज्वाइंट सेशन में, इसलिए बिल लिखा है। और प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट 2002, जब इनके पीछे बम फटा था ना साइड में 2001 में दम करके, तब इनकी फट गई थी, तब ये लोग बोले अरे अर्जेंट में लॉ पास करो टेररिस्ट के खिलाफ, तो इन्होंने प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट 2002 बनाया। ये ज्वाइंट सेशन में लोकसभा और राज्यसभा 545 245 मेंबर मिलकर एक साथ बैठ के लॉ पास करते हैं। This is a super super speed express way to pass the law. दोनों सेशंस को एक साथ बिठा के लॉ पास कर लो। ये पॉइंट आपने लिख के रखने हैं, ठीक है, लिख लो इसको। और प्रेसिडेंट के वेटो पावर के बारे में मैंने यहां पे लिख के रखा है, प्रेसिडेंट सभी बिल रिजेक्ट कर सकते हैं, दो तीन बिल प्रेसिडेंट रिजेक्ट नहीं कर सकते, जैसे मनी बिल प्रेसिडेंट रिजेक्ट नहीं कर सकते, constitutional amendment bill, money bill मतलब इनकम टैक्स, जीएसटी वगैरह जैसे बिल रिजेक्ट नहीं कर सकते, नहीं तो इनकम टैक्स लागू ही नहीं होगा, जीएसटी लागू ही नहीं होगा। और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल मतलब कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने वाले बिल प्रेसिडेंट रिजेक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि आप उसमें प्रेसिडेंट के पावर कम करने की बात करो और प्रेसिडेंट रिजेक्ट कर दे तो उसके पावर कभी कमी ना हो। तो ये चीजें आप लिख के रखिए फटाफट, go for it fast. Yes बेटा Vanisha, you have to remember this beyond CA final and beyond also. Champat होशियार बंदा है बेटा, बाल सिर्फ चप्पड़ है, चेहरे पे तेल है, बाकी होशियार है वो। चल ले लिया सबने स्क्रीनशॉट, लिख लिया, बढ़िया। सो यहां पे लॉ पास करने का प्रोसेस खत्म होता है। आज का लेक्चर हम यहीं पर स्टॉप कर रहे हैं। तो एक घंटा होते भी आ गया, माँ कसम मेरे को पता ही नहीं था। ओके, आज का लेक्चर हम थोड़ा सा जल्दी स्टॉप कर रहे हैं बिकॉज ऑफ सम नेसेसिटी, ठीक है। आ, कल के लेक्चर से आ, आपको करण सर बताएंगे कि किस तरीके से कल के लेक्चर आपको डायरेक्ट किए जाएंगे। अभी तक के लेक्चर्स मेरे हाथ में थे, मैं लाइव आ रहा था, पढ़ा रहा था। कल के लेक्चर दे विल डिसाइड कि how to give, how not to give वगैरह। मैं नौकर आदमी हूँ, मैं झाड़ू पोछा करता हूँ और पढ़ाता हूँ, ये दो ही काम है मेरी जिंदगी में मेरे पास में। गरीब आदमी हूँ, नौकर आदमी हूँ, तो मैं बस जो वो बोलते हैं वो मैं करता हूँ, ठीक है। तो कल के लेक्चर से आपको करण सर बताएंगे how to do it, how not to do it. So this is up to today. Thank you so much for watching this lecture. आपके साथ इंटरेक्शन करके बहुत अच्छा लगा। Thank you so much. आपको अगर ये समझ में आया है तो विल कंटिन्यू आफ्टरवर्ड्स, बीच बीच में लाइव सेशंस में मैं कंटिन्यू करता रहूंगा एंड अदरवाइज आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी आते रहेंगे, ठीक है। Thank you so much for watching this lecture. Darshan Khare over and out. Good day, God bless you, take care.